बिहार में शराब बंदी कानून का महौल कोई और नहीं बलकि सरकार के जनप्रतिनीदी ही खराब कर रहे हैं। बकसर जिले में ऐसा ही एक मामला सामने आया है। जहां उत्पाद विभाग की टीम ने नशे की हालत में चांद पंचायत के मुख्या अजे कुमार गिरी को गिरफतार किया है। बता दे कि पुलिस तसकर को पकड़ने गई थी जहां सराब के नशे में जूमते पंचायत की मुख्या मिल गए जिने हिरासत में ले लिया गया बता दे कि मुख्या पद का पदभार संभालने के पहले सभी लोगों ने शराब नहीं पीने और सराब बंदी को सफल बनाने का सपत लिया मगर अब ये सपत जूठी साबित हो रही है मुख्या जी शराब के नशे में जूमते नजर आ रहे हैं बता दे कि चक्की भड़ियार ओपी छेत्र के चंदा पंचायत में उतपाद निरिक्षक के आदेश पर शराब तसकरी को लेकर उतपाद विभाग की ट्रीन च्छापे मारी करने पहुँची थी जहां से मोतिलाल गिरी के दो बोतल देशी दो बोतल विदेशी सराब के साथ गिरफतार किया गया बता दे कि मोतिलाल गिरी के बेटे विशाल गिरी को भी पुलिस ने पहले वे गिरफतार किया है जिसकी आलोक में दो बारा च्छापे म पुलिस गुप्त सूचना के अधार पर सराप तसकरों को पकड़ने पहुंची थी शराप तसकर को तो गिरफतार किया ही लेकिन इस दौरान पंचायत के मुख्या को भी शराप के नशे में देखकर गिरफतार कर लिया जिनकी अप कलकोट में पेशी होगी ऐसे में यह सवाल है कि जिन लोगों के उपर जिमेवारी हो वो आखिर ऐसे में कैसे इस कानून का मजा कुरा सकते हैं आपको बता दें कि पंचायत की जनता ने पहली बार अजयगीरी को मुख्या पद के लिए चुना था और अब हो सकता है कि उनका यह पद भी उनके हाथ से जला जाए बैरो भी जनका के हुँ सथी छूर है हैं में कि उनके हाथ से दोगे जनका चायशनम से पर पादिए आजज इुर्बर कर चाहथ कि उनना जनका रड़े कि जनका ते बाता है झाल झाल